Marg Bar Sarmachar। पाक फौज की जानिब से एक जवाबी कार्रवाई की गई, एक intelligence-based operation किया गया और उस ऑपरेशन के नतीजे में बीएलए यानी बलोच लिबरेशन आर्मी के कुछ दहशतगर्दों को निशाना बनाया गया, उन ठिकानों को निशाना बनाया गया जो कि उनकी पनागाह बताई जा रही थी। अब पाक फौज की जानिब से ये जो जवाबी कार्रवाई की गई, इससे पहले थोड़ी सी मैं आपको बैकग्राउंड हिस्ट्री बता दूं। Iran की जानिब से Balochistan के इलाके में मिसाइल हमला किया गया और उसमें जो Pakistani मीडिया उसने क्लेम किया कि दो बच्चों की जो है वो डेथ हुई है और Pakistan में आकर Iran ने हमला किया, Pakistan की सॉवरेंटी पर हमला था, तो इसका जवाब जो है वो पाक फौज को देना चाहिए था। इस चीज़ का इंतज़ार किया जा रहा था और इंडियन मीडिया खास तौर पर इस चीज़ को बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर रहा था, बहुत ज़्यादा एक जग हसाई हो रही थी और पाक आर्मी का मजाक उड़ाया जा रहा था कि पाक फौज जो है वो कोई भी जवाबी कार्रवाई नहीं कर सकती, इनके पास अहलियत नहीं है, इनके पास वो, आ, वो एक विल पावर नहीं है कि ये इस कार्रवाई का मुंह तोड़ जवाब दे सकें। बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाया जा रहा था। लेकिन पाक फौज की जानिब से एक टारगेटेड इंटेलिजेंस बेस्ड जो है वो ऑपरेशन किया गया और इस ऑपरेशन का नाम रखा गया Marg Bar Sarmachar। इस ऑपरेशन का नाम Marg Bar Sarmachar क्यों रखा गया, Marg Bar Sarmachar का मतलब क्या है और इस ऑपरेशन का ये जो नाम रखा गया है इस नाम से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्या मैसेज कन्वे किया गया है पाक फौज की जानिब से, ये भी आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ जो कार्रवाई की गई है और उसके बाद आईएसपीआर की जानिब से जो ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी की गई है वो क्या स्टेटमेंट है वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो हम अपने इस टॉपिक पर आते हैं कि इस ऑपरेशन का नाम Marg Bar Sarmachar क्यों रखा गया है। मर्ग बर ये जो लफ्ज है ये Iran की सरकारी लैंग्वेज फारसी जुबान का लफ्ज है और इसका मतलब है मुर्दाबाद। मर्ग बर का मतलब है मुर्दाबाद और समाचार, समाचार जो है वो संस्कृत का एक लफ्ज है और आपने अक्सर हिंदी की जो जुबान है उसमें इस लफ्ज का अक्सर इस्तेमाल जो है वो सुना होगा। इसका मतलब है खबर, न्यूज़, इत्तला। अब Marg Bar Sarmachar का मतलब क्या हुआ? मुर्दाबाद, एक इत्तला दे दी गई है, खबर दे दी गई है मुर्दाबाद। अब मुर्दाबाद किसको कहा गया है? Pakistan के हर उस दुश्मन को जो Pakistan को अंदरूनी और बैरूनी तौर पर जो है वो नुकसान पहुंचा रहा है। अब उसमें Pakistan के अंदरूनी दुश्मन कौन से हैं, बैरूनी दुश्मन कौन से हैं, ये जो जो भी हैं उनको एक डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक पैगाम चला गया है, भले वो इंडिया है, भले वो कोई भी और मुल्क है जो कि Pakistan में किसी भी तरह की अफरा तफरी और शरपसंदी फैलाना चाहता है, उसको एक जो है वो इनडायरेक्टली मैसेज चला गया है। अब वापस आते हैं अपनी उस कार्रवाई की जानिब से जो कि पाक फौज की जानिब से कार्रवाई की गई। इस कार्रवाई में पाक फौज की जानिब से उन इलाकों को टारगेट किया गया। ये टारगेट बेस्ड ऑपरेशन था। उस जगह पर, उस इलाके को जो इलाका बीएलए के ये जो बदनाम ज़माना दहशतगर्द थे, और इस कार्रवाई के नतीजे में वो दहशतगर्द जिनके ठिकानों को निशाना बनाया गया उसमें बदनाम ज़माना दहशतगर्द दोस्त उर्फ चेयरमैन, बजर उर्फ सौगात, साहिल उर्फ शफीक, असगर उर्फ बशाम और वजीर उर्फ वजी शामिल हैं और इनके ठिकानों को जो है वो निशाना बनाया गया। और Iran का जो मीडिया है उसने क्लेम किया है कि जिन ठिकानों पर निशाना जो है वो बनाया गया है। पाक फ़ौज की जानिब से जो हमले किए गए हैं उसमें सात अफराद मारे गए हैं और उन सातों का जो ताल्लुक है वो Iran से नहीं है। और इन हमलों के बाद फिर एक डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पैगाम जो है वो कन्वे कर दिया गया कि अगर Pakistan पर किसी भी तरह का कोई भी हमला होता है तो पाक फौज 24 घंटे जो है वो जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार बैठी है। और ख़ास तौर पर आप किसी भी न्यूक्लियर वेपन के हामिल मुल्क पर हमला करते हैं तो आप समझते हैं कि हमला करके तो जवाब में कोई भी रिएक्शन नहीं आएगा, कोई जवाबी कार्रवाई नहीं होगी, तो ऐसा नहीं होता। आप किसी भी मुल्क की सॉवरेंटी पर हमला करते हैं और ख़ास तौर पर अगर वो जो कंट्री है वो न्यूक्लियर वेपन का हामिल कंट्री हो तो फिर रिएक्शन तो आएगा और बड़ा ज़बरदस्त और भरपूर किस्म का रिएक्शन आएगा। और वो रिएक्शन पूरी कौम ने और पूरी दुनिया ने देखा कि एक हमले के नतीजे में किस तरह से intelligence-based targeted operation करके सबकी जो ज़ुबानें हैं वो बंद करवा दी गई। उम्मीद है आपको इस वीडियो के बाद तमाम तर जो डिटेल्स हैं वो सामने आ चुकी होंगी, जो भी कन्फ्लिक्ट इस टाइम Pakistan और Iran से रिलेटेड जो है वो चल रहा है। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।